हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल TASSY POINT। तो एक खुशखबरी वाली खबर है कि Uttarakhand अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने समूह ग श्रेणी के एक सौ उनचास पदों की भर्ती के लिए आवेदन प्रक्रिया शुरू कर दी है। दो मार्च से आयोग की वेबसाइट पर ऑनलाइन आवेदन करने के लिए फॉर्म उपलब्ध होगा, लेकिन आवेदन के लिए उम्मीदवार को वन टाइम रजिस्ट्रेशन कराना अनिवार्य होगा। चयन आयोग ने पशुपालन विभाग में पशुधन प्रसार अधिकारी के 120, रेशम विभाग में एग्जीबिटर या प्रदर्शक के 26 और रेशम निरीक्षक के तीन पदों समेत कुल एक सौ उनचास पदों की भर्ती के लिए आवेदन मांगे हैं। पशुधन प्रसार अधिकारी पद के लिए शैक्षिक योग्यता बायोलॉजी से ग्रेजुएशन, एग्जीबिटर पद के लिए बायोलॉजी से इंटरमीडिएट और निरीक्षक पद के लिए कृषि और बायोलॉजी से इंटरमीडिएट होना अनिवार्य है। आयोग के सचिव संतोष बडोनी ने बताया कि बृहस्पतिवार को आयोग ने आवेदन फॉर्म भरने के लिए विज्ञप्ति जारी कर दी है। जो विज्ञप्ति हम आपको दिखा रहे हैं, ये वही विज्ञप्ति है जो आयोग के सचिव संतोष बडोनी ने जारी करवाई है। इन पदों की लिखित परीक्षा जून 2020 में प्रस्तावित की गई है। दो मार्च से आयोग की वेबसाइट पर ऑनलाइन आवेदन फॉर्म भरे जाएँगे। जन सेवा केंद्रों के माध्यम से भी उम्मीदवार अपना फॉर्म भर सकते हैं। सरकार ने सीधी भर्ती में आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग के लिए 10 प्रतिशत आरक्षण लागू किया है, यानी कि इसमें जो E D L E W S वाले उम्मीदवार होंगे उनको 10 प्रतिशत आरक्षण इसमें आसानी से मिल जाएगा। इस श्रेणी के उम्मीदवारों के लिए आवेदन शुल्क तीन सौ रुपये से घटाकर डेढ़ सौ रुपये तक किया गया है, जबकि जो सामान्य वर्ग के उम्मीदवार रहेंगे या ओबीसी वर्ग के उम्मीदवार रहेंगे उनके लिए आवेदन शुल्क तीन सौ रुपये ही रहेगा, जबकि एससी और एसटी और ईडब्ल्यूएस के लिए डेढ़ सौ रुपये रहेगा। तो ये थी एक आवेदन से जुड़ी एक खबर। तो इसी प्रकार की एजुकेशन से रिलेटेड न्यूज़ से अपडेट रहने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हमारे साथ बने रहने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।